तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं चिकन। तो चिकन बनाने के लिए सबसे पहले मैंने चिकन को सफाई किए हैं, वॉश किए हैं, इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। और क्लीन करने के बाद ये जो हमारा चिकन है वन के जी है और यहाँ पे प्याज लिए हैं चार है जो कि हाफ़ के जी है। और यहाँ पे लिए हैं हम कुछ मसाले आपको दिखा रहे हैं जो कि है एक चम्मच धन, दो चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा मरीच और दो तीन पोटी लहसुन है। यहाँ पे हाफ़ के जी प्याज है और स्वाद अनुसार हरी मिर्च है। और यहाँ पे हमारा जो चिकन है रेडी है। अब हम चलते हैं मसाला को ग्राइंड कर लेंगे, पीस लेंगे और प्याज को कट कर लेंगे, प्याज मिर्च को। तब हम चलते हैं यहाँ पे प्याज को कट कर लिए हैं, मिर्च को भी कट कर लिए हैं। यहाँ पे हमारा चिकन रेडी है और यहाँ पे तेज़पात और थोड़े से गरम मसाले लिए हैं, आप देख सकते हैं। और मसाला का जो है हम ग्राइंड कर चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल चीज़ रेडी है, टोटल सामान जो कि मसाले, प्याज और चिकन सब रेडी है। अब हम चलते हैं आपको चूल्हे पे। तो चूल्हे पे मैंने कढ़ाई को बैठा दिया और चूल्हा जला चुके हैं। कढ़ाई हीट हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें तेल ऐड करेंगे। तो चलते हैं अब हम तेल ऐड करेंगे। तो इसमें हम डालेंगे सौ ग्राम सरसों तेल। आप चाहे जो आपको पसंद हो वो तेल यूज़ कर सकते हैं, जो आप खाते हो। तो यहाँ पे हम सरसों तेल यूज़ किए हैं। सरसों तेल यूज़ करने के बाद इसमें हम ऐड करें तेज़पात और गरम मसाले इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम डाल चुके हैं दो तेज़पात है, थोड़ा सा गरम मसाला, ये ब्राउन हो जाएगा। इसके बाद हम इसमें प्याज मिर्च जो कटा हुआ है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। टोटल हम इसमें डाल देंगे। तो टोटल हम इसमें डाल चुके हैं। अब हम इसको पकाएंगे और इसको मिक्स करके अच्छे से ब्राउन करेंगे। तो हमको इसको 90 परसेंट पका लेना है, पूरा हंड्रेड परसेंट नहीं पकाना है। तो चिकन बनाने के लिए बहुत ही सिंपल तरीके हम अपनाए हैं, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा प्याज जो है पकना शुरू हो चुका है। तो ये कुछ ही मिनट में फाइनली पक जाएगा टोटल। तो इसको आपको चलाते रहना है बीच बीच में। तो यहाँ पे जो है हमारा प्याज रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन को। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा प्याज जो रेडी है फाइनली। अब हम टोटल चिकन को इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो चलते हैं मिक्स करने। मिक्स करने के बाद हमें इसको तीन मिनट के लिए भून लेना है। मीडियम फ्लेम पे ही इसको भून लेना है अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे हम चलाना शुरू कर दिए हैं और अच्छे से भूनना शुरू कर दिए हैं। इसको भून लेंगे। भूनने के बाद हम आपको दिखाते हैं और आएगा प्रोसेस आपको बताते हैं। और मसाला कैसे मिक्स करना है, कब मिक्स करना है, ये हम आपको बताएंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें आप। तो यहाँ पे जो है हमारा जो चिकन है भुना चुका है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्याज जो है अच्छे से मिक्स हो चुका है चिकन में, ये भुना चुका है। अब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे कुछ और आपको दिखाएंगे। देख सकते हैं आप अच्छे से भुना चुका है ये। तो चलते हैं अब हम मसाला ऐड करने। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे, आपको लेना है इसमें स्वाद अनुसार नमक ले लेना है, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेना है इसमें और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है आपको। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको स्वाद अनुसार नमक ले लेना है। इसके बाद हमें ऐड करना है इसमें ग्राइंड किया हुआ जो आपको मसाला दिखाए हम, लहसुन और जीरा मिर्च धनिया का पेस्ट, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। तो चलते हैं, हमारा मसाला जो है ये ऐड हो चुका है इतना और इसको अब हम मिक्स करते हैं और इसको फिर तीन मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद। इसके बाद हम बताएंगे इसमें जो सबसे स्पेशल है इसमें का मसाला जो सबसे ज़बरदस्त इसका टेस्ट बनाता है वो हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए हम मिक्स कर चुके हैं, ये फाइनली इतना मसाला हो चुका है। अब अगले मसाले के लिए हम थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे, इसको भून लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे देख सकते हैं अपन हम हमारा चिकन जो है अच्छे से मिक्स हो चुका है, भुना चुका है। अब हम चलते हैं इसमें मसाला डालने जो आपको बताए हैं जिससे टेस्ट ज़्यादा बढ़ता है। तो ये है गरम मसाला पाउडर। तो इसमें हम ये पूरा ऐड कर देंगे, टोटल एक पॉकेट ऐड कर देंगे। इसमें एक चम्मच रहता है, ज़्यादा नहीं रहता है। तो इसको हम ऐड कर देंगे गरम मसाला। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चिकन मसाला पाउडर जो होता है, चिकन मसाला पाउडर आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ये भी टोटल पॉकेट हम इसमें ऐड कर देंगे। ये छोटा पैक है तो इसमें टोटल हम ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसको ढक देंगे। तो चलते हैं अब हम चिकन को मिक्स करने। और मिक्स करने के बाद अच्छे से आप देख सकते हैं इसका इसका जो खुशबू और स्वाद है इसी मसाले की वजह से बहुत ज़बरदस्त होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ये चिकन रेडी कर रहे हैं बहुत ही इजी तरीके से, बहुत ही ज़बरदस्त। तो यहाँ पे मिक्स हो चुका है हमारा मसाला। अब हम ढकेंगे इसको, ढक्कन लगा देंगे चिकन पे। और ढक्कन लगाने के बाद हम इसको 10 मिनट बाद फाइनली आपको दिखाएंगे। तो इसका लुक देखिए बहुत ही ज़बरदस्त दिख रहा है, बहुत ही टेस्टी खुशबू भी आ रही है। अभी पकने के बाद और भी ज़बरदस्त होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम ढक्कन लगा दिए हैं। ये 10 मिनट बाद आपको फाइनली हम दिखाएंगे। तो हमारा 10 मिनट कंप्लीट हो गया है। तो अब हम ढक्कन हटाते हैं और दिखाते हैं आपको। तो देख सकते हैं यहाँ पे पूरा पानी अलग-अलग हो चुका है। आपको ऊपर से पानी नहीं डालना है, ये चिकन से ही पानी पूरा निकलेगा और इसी पानी के सपोर्ट से पूरा अच्छे से पकेगा। और आपको मीडियम फ्लेम ही रखना है, इसमें हाई फ्लेम नहीं करना है और ज़्यादा लो भी नहीं करना है, आपको मीडियम फ्लेम रखना है। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसको हम पकाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी पक रहा है, इसमें थोड़ा समय लगेगा। और यहाँ पे देखिए हमारा जो पानी है ये पूरा 50% से ज़्यादा सूख चुका है। ये थोड़ा सा बाकी है जिसको अब हम ढक्कन नहीं लगाएंगे। अब ढक्कन हटा करके इसको चला चला करके अच्छे से भून लेंगे और पका लेंगे। ये बहुत ही लजीज, बहुत ही टेस्टी होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे।
तो हमारा रेसिपी जो है ये चिकन वाला, ये बहुत ही इजी तरीके से हम बनाए हैं और बहुत ही ज़बरदस्त होता है। इसकी खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसको अभी पकने में पाँच से छः मिनट का समय लगेगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो इसको अभी हम भूनेंगे, ये पानी जो है पूरा सुखा लेंगे अच्छे से। अगर आपको सालन चाहिए तो नॉर्मल सालन के लिए इतना पे आप चूल्हे से उतार सकते हैं चिकन को। अगर आपको ज़्यादा सालन चाहिए तो अलग से पानी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको पूरा सूखा हुआ चाहिए तो सूखा हुआ में थोड़ा सा और चूल्हे पे इसको सुखा लेंगे, अच्छे से भून लेंगे। तो हमें तो सूखा भुना हुआ मतलब चिकन बहुत ही टेस्टी लगता है तो इसको हम पूरा अच्छे से भूनेंगे और भुना हुआ सूखा चिकन हम बना रहे हैं। ये खाने के बाद एकदम बार बार आपको दिल करेगा कि ऐसे ही बनाएँ, फिर ऐसे ही खाएँ। आप एक बार यूज़ करें, ऐसे बना करके ट्राई करें, बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फाइनली जो है chicken recipe कंप्लीट होने वाला है। तो इसको अभी एक डेढ़ मिनट का और समय लगेगा इसमें। तब तक वीडियो में लास्ट तक बने रहें आप और देखिए इसके बाद हमें बनाने के बाद आप चिकन पुलाव के साथ खाएँ या रोटी के साथ या पूड़ी के साथ बहुत ही ज़बरदस्त लगता है, बहुत ही टेस्टी होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको पूरा फाइनली होने के बाद हम चूल्हा बंद कर लेंगे। पानी जब टोटल सूख जाएगा तो चूल्हा बंद करने के बाद हम चूल्हे से उतार लेंगे, उसके बाद खाने के लिए हम परोसेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे पूरा पानी हमारा जो है चिकन का पूरा सूख चुका है, ये पूरा अच्छे से भुना चुका है। और हमारे वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आपको धन्यवाद। फिर हमारे नेक्स्ट वीडियो में मिलने के लिए रेडी रहेगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा आप सब। और मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे फाइनली हमारा जो है chicken recipe कंप्लीट हो चुका है। बहुत ही ज़बरदस्त होता है, हम बहुत ही मस्त खुशबू इसमें आ रही है, हमें तो बहुत पसंद है। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और फिर अब हम चलते हैं अब चूल्हा को बंद करने। हमारा जो chicken recipe है कंप्लीट हो गया, बन चुका है। अब चूल्हा बंद करते हैं और चूल्हे से नीचे हम कढ़ाई को उतारते हैं, हम फिर खाने के लिए परोसेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम चूल्हा को बंद कर चुके हैं, चूल्हा से नीचे उतार चुके हैं हम कढ़ाई। अब हम निकालेंगे और परोसेंगे, फिर खाना स्टार्ट करेंगे। हमें तो बहुत टेस्टी लगता है। आप सब बताइएगा कि आपको कैसा लगा हमारा चिकन बनाने का तरीका और बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त होता है, बहुत टेस्टी होता है। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।